बहुत लोगों के सवाल और जबाब के बाद फाइनली मैं आज बोलने ही वाला हूँ मतलब रिवील करने ही वाला हूँ क्यों मैं अपना जो 90 डेस का ट्रांसफोमेशन का जो सिरीज था उसको आफ करना पड़ा यार मतलब मजबूरी वे करना पड़ा और वो रिजन क्या है मै आज बोलूँगा सबको बहुत लोग मेरे को कमेंट में फूछ रहा है फेस्बूक में पूछ रहा है मेरे पेज में पूछ रहा है कि क्या हुआ ट्रांसफोमेशन सीरीज का अचनक से ओफ क्यू कर दिया तो बोलूँगा मैं आज बोही लेकर बात करऊंगा क्यों मैंने अपना जो 90 days का transformation series है उसको मैंने off किया by the way दोस्तो you are in beast mantra vlogs तो आज है रक्षा बंधन बहुत एक शुब दिन है और आज संडे भी है तो कुल मिला के दो मज़े एक साथ और आभी कुछ दिर पहले मैं अपने जिम से आया ट्रेणिंग करवा के फिर शाम को जाना पड़ेगा और जिम जाते हुए भी मैं अपना 90 days का transformation series क्यों नहीं continue कर पाड़ा हूं वही मैं reason आज आपको बताऊंगा तो चलो में आपको सब्सक्राइब जैसे कि दोस्तो 2017 में during short put practice मेरे knee में ACL tear हो गया था और उसके बाद से बहुत time कभी कभी pain होता है कभी कभी pain नहीं भी होता है तो मैंने अच्छा डॉक्टर भी दिखाया है sports medicine doctor दिखाया जिनका एक ही कहना है और एक ही चीज मानना है कि इसको तुमको ओटी करना पड़ेगा यह कभी भी पूरा ठीक नहीं हो पाएगा लेकिन उसके उपर भी मैं workout करके कोई strength training करके थोड़ा बहुत टेकनिकल वेज में अपने जो इसको थोड़ा ब्रिल्ट किया और वह जो पेन था उसको धीरे धीरे रिकवर किया लेकिन पूरा पेन नहीं गया था रह गया था लेकिन जब मैं ज्यादा बहुत ही बढ़ गया था और इसके चलते मैं नया कोई workout ना तो कर पा रहा था ना तो मेरा जो नहीं है बो strength उतना दे पा रहा था कि मैं नया कोई workout कर पाऊं तो यह है दोस्तों सीन और चलो आगे जाके और मैं डिटेल बोलाओंगा तब तक थोड़ा लंच का टाइम हो गया थोड़ा लंच करके फिर मैं बोलूँगा क्या एक्च्वल हुआ क्या था चलो मिलते है लंच के बाद दोस्तों इस दौरान जब नाइंटी डेस का ट्रांस्फोर्मेशन सीरीज चल रहा था तो मैं एक दिन मैं मान लोग बहुत देर तक कंटीनू खड़ा रहा हूं या तो मैं चल रहा हूं बहुत लंबा वकिंग कर लिया तो बहुत ही पेन होता है और इसका ट्रिट्मेंट तो फिलाल मैंने शुरू कर दिया और वर्काउट उतना हेवी मैं करने ही पादो अभी कोई भी वर्काउ इस ट्रांस्फरमेशन मैं कंटीनू करूंगा विदाउट लेक्स वर्काउट यह पॉसिबल नहीं है क्योंकि जो लोग जानते हैं कि विदाउट लेक्स वर्काउट बॉड़ी इंप्रूफ नहीं हो सकता और होगा भी तो उसका कोई फायदा नहीं होता तो इसलिए मेरे को लगा कि फिलाल इस जो ट्रांस्फरमेशन सीरीज है इसको यहीं पे स्टॉप करना चाहिए पर जब मेरा घुटने का जो मतलब हभी हाल है यह थोड़ा बहुत रिकवर नहीं हो जाता जो कि पहले जासा है रिकवर नहीं हो जाता तब तक इसको कंटीनू करने का कोई फायद करना चाहिए और यही आईडिया लिके मैं और मेरी वाइफ अभी रोज नए-नए चैलेंज कर रहे है और इसको मैं कंटीनू करूंग अभी और आप लोग देखो मेरे को बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिल रहा है इसके लिए मैं बहुत ही खुश हूँ बहुत ही आवारी ह नहीं कियो वो लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर लो क्योंकि दोस्तों यहां पे सिफ घ्यान नहीं यहां पे बहुत सारे मजाक मस्ती भी होता है जो सिफ मैं ग्यान नहीं बाटता और यही है दोस्तों मेरा रिजन के मेरे को 90 देस का जो ट्रांसफरमेशन है वो आफ करना पड़ा अगर इनकेस फ्यूचर में थोड़ा बहुत मैं इसके उपर मतलब बेस्ट ऑन माई नी इट्स रीकवर जल्दी हो जाता है तो फिर मैं जो यह ट्रांसफरमेशन सीरीज है इसको कंटिन्यू करूंगा और इसके साथ साथ और एक मज़ेदार जो चीज है वो है कि व और यही है चलो मिलते है बहुत जल्दी एक अच्छे वीडियो में अच्छे वीडियो के साथ क्वालिटी वीडियो के साथ खाना वाना दिखा के यही मज़ा होगा जल्दी से तो सब अच्छे रहो खुश रहो और मिलेंगे बहुत जल्दी एक नए वीडियो के साथ तब साइनिंग ओफ बीस्ट मंट्रा व्लोग्स